हेलो बच्चों, हम continuity डिस्कस कर रहे थे क्लास ट्वेल्थ की। उसमें हमने continuity क्या होती है वो बता दिया था। उसके NCERT के तकरीबन 14-15 क्वेश्चन हमने डिस्कस किए थे। आज हम उसके आगे प्रोसीड करेंगे। बाई चांस सौभाग्य की बात है कि NCERT ने इस एक्सरसाइज में 34 क्वेश्चन दिए हुए। अदरवाइज NCERT के पास तो जानते हो क्वेश्चन का टोटा लगा रहता है, बहुत कम क्वेश्चन वो देते हैं। ठीक है, हमने इसके पहले वीडियो में एक चीज़ बताई थी, थोड़ा लेंदी बताई थी, उसको थोड़ा हम कम कर रहे हैं आज। देखिए फिफ्टींथ क्वेश्चन हम लेके चल रहे हैं। पहले इसमें कहा गया कि discuss the continuity of the function f is defined by this. देखिए f x is equal to दिया हुआ है two x if x is less than zero और it is zero if x is greater or equal to zero and less or equal to one, और it is four x if x is greater than zero. Point is not given, यहां पर पॉइंट नहीं गिवन है। एक्सरसाइज फोर पॉइंट 5.1 चल रही है, 5.1 पहली जो continuity की एक्सरसाइज है, पॉइंट नहीं गिवन है। तो देखिए लेस देन जीरो कहां तक जा सकता है, माइनस इंफिनिटी तक। ग्रेटर देन जीरो कहां जा सकता है, प्लस इंफिनिटी तक। तो आप जीरो से कम, जीरो से बड़े, जीरो वन सब पे डिस्कस करना पड़ेगा। लेकिन आप जानते हैं कोई पॉलिनोमियल जैसे four x, three x, two x square, ये हमेशा कंटिन्यूअस होता है। पहली चीज ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन साइन कॉस ये दोनों कंटिन्यूअस होते हैं। ठीक है, तो आप यहां लिखेंगे फर्स्ट केस। देखिए फर्स्ट केस, जब हम लेस देन जीरो की बात करेंगे, when x is less than zero, तो यहां पर फंक्शन हमेशा क्या आ रहा है, फंक्शन हमेशा टू एक्स आ रहा है। आप x को कुछ भी रखिए less than zero, less than zero का मतलब minus point one, minus two, minus three, कुछ भी रखिए आप, आपको यहां कुछ ना कुछ वैल्यू मिलती रहेगी। तो ये क्या है, ये पॉलिनोमियल है, ये एक पॉलिनोमियल है। तो आप कहेंगे at less than zero f x एक पॉलिनोमियल है, so it is continuous, it is continuous, ये कंटिन्यूअस होगा। इसको चेक करने की जरूरत नहीं है, हमने लेस देन जीरो पे चेक भी कराया है, लेकिन मान लिया कोई जिद कर दे नहीं, आप चेक करके दिखा। मान लिया आप, अ, किसी इंटरव्यू में जाते हैं और वहां आपसे कहा जाता है कि चेक करो, तो वो चेक कर सकते हैं आप। ठीक है, अब यहां पर आइए सेकेंड केस, जीरो से वन के बीच में फंक्शन हमेशा जीरो आ रहा है। आप जीरो से वन के बीच में x की कोई भी वैल्यू उठाइए, कोई भी रखिए, तो एफ एक्स हमेशा, एफ एक्स बोले तो y, y हमेशा जीरो आएगा। तो अगर ग्राफ में हम ड्रॉ करना चाहें तो आपको x भी मिल रहा है, y भी मिल रहा है, तो फंक्शन कैसा होगा, कंटिन्यूअस। आप लिखेंगे When x is greater or equal to 0, less or equal to 1, fx is always 0, so it is continuous, it is continuous. ये भी कंटिन्यूअस होगा, ये भी सांतत्य होगा, ठीक। थर्ड केस देखिए, at x is equal greater than 0, fx is always 4x। तो 4x क्या है? 4x भी एक पॉलिनोमियल है, so it is continuous, it is continuous. तो आप कहेंगे सब, सब में तो कंटिन्यूअस है, तो आप चेक क्या कर रहे हो? नहीं, जीरो पे जब हम वैल्यू करेंगे, जीरो एग्जैक्ट जीरो पर, तब आपको चेक करना पड़ेगा, क्यों जब लेस देन जीरो हम बुलाएँगे, लेस देन जीरो हाजिर हो तो टू एक्स आएगा, ग्रेटर देन हाजिर हो तो जीरो आएगा, तब गड़बड़ हो जाएगा, वहाँ चेक करना पड़ेगा। वन पे फंक्शन दो जगह है, ये ग्रेटर देन वन है, गलती से लिख गए हम, ये ग्रेटर देन वन है, तो ग्रेटर देन वन पे, क्योंकि ग्रेटर इक्वल टू जीरो यहाँ लिखा ही हुआ है पहले से ना, पे फंक्शन कंटिन्यूअस है, ठीक है। तो आपको केवल at x is equal to zero और वन पे फंक्शन को चेक करना पड़ेगा। तो लिखेंगे so we have to check the continuity at x is equal to zero and one. तो इसमें जितने भी क्वेश्चन होंगे उसमें ये वाले केसेस आप तीनों केसेस को डायरेक्ट कंटिन्यूअस लिख देंगे। जहाँ पर डबल डबल फंक्शन है, जीरो से लेस ये आएँगे, जीरो से ग्रेटर ये आएँगे, वन से लेस ये आएँगे, वन से ग्रेटर ये आएँगे। अब दो अलग अलग लोग आ रहे हैं तो हमको चेक करना पड़ेगा कि दोनों एक जैसे हैं या अलग अलग है, ठीक है। तो आप पहले चेक करने जा रहे हैं at x is equal to zero, zero पे चेक करने जा रहे हैं। तरीका हमने बताया है, क्या लिखेंगे, लेफ्ट हैंड limit कैसे लिखी जाएगी, limit x tends to zero minus f x, यानी f zero minus h, h is what, very small, limit h tends to zero. X को क्या रखेंगे, जीरो माइनस एच, कहाँ रखेंगे, जहाँ फंक्शन जीरो से छोटा है, यहाँ छोटा है, तो यहाँ लिखेंगे आप, तो आएगा limit h tends to zero to zero minus h, value क्या आ गई, जीरो। अब क्या निकालेंगे, right hand limit, right hand limit लिखेंगे, right hand limit zero plus zero plus, कहाँ लिखेंगे, जहाँ फंक्शन जीरो से बड़ा है, और जीरो से बड़ा फंक्शन ऑलरेडी क्या दिया हुआ है, जीरो दिया हुआ है, तो ये जीरो आ गया। और जब उस पर्टिकुलर पॉइंट पे निकालेंगे तो क्या आएगा, जीरो। तो आप लिखेंगे as f zero minus h is equal to f zero plus h is equal to f zero. So function is always continuous at x is equal to zero, it is continuous. अब वन पे चेक करने जा रहे हैं at x is equal to one, यानी वो जो तीन केसेस थे वो तो है ही हैं इसमें। At x is equal to one check करने जा रहे हैं, तो क्या लिखेंगे? लेफ्ट हैंड limit. कैसे लिखेंगे? Limit x tends to one minus f x is equal to f one minus h, h is what? Very small, h tends to zero. कहां रखेंगे? जहां फंक्शन वन से छोटा हो, यहां वन से छोटा है तो वन से छोटा वैल्यू ऑलरेडी कितनी दी हुई है? जीरो। फिर राइट हैंड limit लिखेंगे, right hand limit, limit x tends to one plus f x, यानी f one plus h where h is what? Tends to zero. X को क्या रखेंगे? वन प्लस एच। कहां रखेंगे? जहां फंक्शन वन से बड़ा है, यहां वन से बड़ा है, तो ये आ जाएगा limit h tends to zero four one plus h, तो वैल्यू क्या आ गई? फोर। अब left hand right hand limit already equal नहीं है तो ये फंक्शन कंटिन्यूअस वैसे भी नहीं होगा, लेकिन अगर मैं डायरेक्ट एफ वन रखता हूं इक्वल टू वन, तो इक्वल टू वन पे वैल्यू क्या आ रही है? जीरो। तो आप लिखेंगे ये दोनों सेम है, तो ऐसा कुछ बनाओ कि ये दोनों एक साथ हो जाए, ये अलग हो जाए। तो आप लिखेंगे as f one minus h is equal to f one is not equal to f one plus h, so it is not continuous. तो ये आपका continuity चेक हो गई पंद्रहवां, ठीक है। सिक्सटीन्थ क्वेश्चन देखिए, थोड़ा देख लीजिएगा, कहीं कहीं पर नंबर लिखने में थोड़ी मिस्टेक हो जाती है, गलती से मिस्टेक हो जाती है, तो समझ लीजिएगा कि वहाँ क्या होना चाहिए। देखिए सिक्सटीन्थ क्वेश्चन में जो इसमें लैंग्वेज लिखी वो अपने आप लिखेंगे। सिक्सटीन्थ क्वेश्चन देखिए, f x is equal to minus two if x is less or equal to minus one, it is two x. If x is greater than minus one and less or equal to one, और it is two if x is greater than one. जरा देखिए, और कहते हैं इसमें continuity डिस्कस करिए। Less than minus one, less कितना कम, माइनस इन्फिनिटी तक। ये फंक्शन हमेशा क्या है? माइनस टू ही रहेगा, यानी x को कुछ भी आप माने y हमेशा माइनस टू रहेगा। तो अगर हम ग्राफ खींचेंगे तो we get the graph, regular graph मिलेगा, तो it is continuous. Minus one से वन के बीच में फंक्शन हमेशा टू एक्स है, it is continuous. Greater than two one पे हमेशा टू है, इट इज कंटिन्यूअस। तो ये तीन केस तो आप लिख देंगे कि फर्स्ट केस में, इस केस में हमेशा ये रहेगा, इस केस में हमेशा ये रहेगा, इस केस में हमेशा ये रहेगा। तो आप केवल माइनस वन और वन पे चेक कर लीजिए, लेकिन ये लिखना पड़ेगा आपको, ये बताना पड़ेगा। तो आप लिखेंगे at x is equal to minus one. तो कैसे लिखेंगे? Limit x tends to minus one minus f x is equal to f minus one minus h, H is what, very small, tends to zero. जहां x है वहां क्या लिखेंगे, माइनस वन माइनस एच। कहां लिखेंगे, जहां फंक्शन माइनस वन से छोटा है, और माइनस वन से छोटा ये है, वहां डायरेक्ट वैल्यू क्या लिखी हुई है, माइनस टू। तो लेफ्ट हैंड लिमिट की वैल्यू कितनी आ गई, डायरेक्ट माइनस टू। आप लिखेंगे राइट हैंड लिमिट, ये तो आ गई है लेफ्ट हैंड लिमिट। अब आएगा राइट हैंड लिमिट, कैसे लिखेंगे, limit x tends to minus one plus f x, यानी f minus one plus h limit h tends to zero. X को क्या रखेंगे, माइनस वन प्लस एच। कहाँ रखेंगे, जहां फंक्शन माइनस वन से बड़ा है, ये बड़ा है, यहां रखो, तो क्या आएगा, limit h tends to zero to minus one minus plus h. Value रखोगे तो क्या आएगा, माइनस टू। दोनों सेम आ रहे हैं, लेकिन दोनों सेम आने का मतलब ये नहीं कंटिन्यूअस है, लिमिट एग्जिस्ट कर रही है। तो जब डायरेक्ट एफ माइनस वन लिखोगे तो एक्स को रखो माइनस वन, कहाँ रखोगे, जहां ये माइनस वन से बराबर है, बराबर हमने लिखा नहीं कहीं, ये यहां बराबर है, सॉरी है तो माइनस टू। तो आप क्या देख रहे हैं कि तीनों आपस में बराबर हैं, तो आप लिखेंगे as f minus one minus h is equal to f minus one is equal to f minus one plus h, so f x is continuous. Continuous कहां पर, at x is equal to minus one, ये माइनस वन पे कंटिन्यूअस है, ठीक है। अब हम चेक करने जा रहे हैं अगला केस प्लस वन पे। प्लस वन पे लिखेंगे वन माइनस, यहां वन माइनस एच कहां रखोगे, जहां फंक्शन वन से छोटा है, यहां छोटा है, तो यहां लिखिए वन माइनस एच, तो यहां क्या लिखोगे, टू एक्स को क्या रखोगे, one minus h, limit h tends to zero, value क्या आ जाएगी टू। राइट हैंड लिमिट में प्लस में रखोगे, प्लस रखोगे, प्लस कहां रखोगे, जहां ग्रेटर देन टू है, ग्रेटर देन टू पे पहले से ही प्लस टू वैल्यू आई है, आपको यहां एक्स की वैल्यू रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये नहीं रखा हमने, तो इसकी वैल्यू ऑलरेडी कितनी दी हुई है, टू। अब उस पर्टिकुलर पॉइंट पे रखोगे वैल्यू वन यहां रख दो, इक्वल टू यहां पर है, तो क्या आएगी वैल्यू टू। तो आप लिखेंगे as f one minus h is equal to f one plus h is equal to f one, so function is continuous at x equal to one, यानी इट इज कंटिन्यूअस एवरीवेयर, हर जगह ये कंटिन्यूअस है, ठीक है। इसके बाद आइए सेवनटीन्थ क्वेश्चन के बारे में बात कर रहे हैं।
सेवनटीन्थ में कहा है फंक्शन को ये कंटिन्यूअस है x is equal to three पे। एक फंक्शन दिया हुआ है, देखिए सेवनटीन्थ क्वेश्चन में फंक्शन दिया हुआ है f x is equal to a x plus one, कब है? If x is less or equal to three और it is b x plus three if x is greater than three is continuous at x equal to 3, then what will be relation between a and b? ये 3 पे continuous दिया हुआ है, is continuous at x is equal to 3। तो आप 3 पे लेफ्ट हैंड limit निकालिए, राइट हैंड निकालिए, उस पर्टिकुलर पॉइंट पे निकालिए और तीनों को अपने आप इक्वेट कर दीजिए। ठीक है, अब देखिए पहले हम निकाले जा रहे हैं left hand limit, limit x tends to 3 minus f x is equal to f three minus h limit h tends to 0। कहाँ रखेंगे 3 माइनस एच? जहां फंक्शन 3 से छोटा है, यहां छोटा है, तो यहां क्या लिखेंगे? Limit h tends to 0 a x रखेंगे 3 माइनस एच प्लस 1, एच को रखो 0 तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी? थ्री ए प्लस वन। अब निकालेंगे, अब निकालेंगे राइट हैंड limit. कैसे लिखेंगे? Limit x tends to 3 minus 3 plus f x, यानी f 3 plus h, h is what? H tends to 0। कहां रखेंगे? जहां फंक्शन 3 से बड़ा है। कहां बड़ा है? यहां बड़ा है, तो यहां क्या रखेंगे? Limit h tends to 0 b, ये हो जाएगा 3 प्लस एच प्लस 3, वैल्यू रखेंगे क्या आएगा? थ्री बी प्लस थ्री। तो ये आपका हो गया राइट हैंड limit. अब इस पर्टिकुलर पॉइंट पे वैल्यू निकाल लो, एफ थ्री रख दो, कहां रख दोगे? जहां फंक्शन 3 के बराबर है, ये इक्वल टू 3 है, यहां 3 रखोगे तो आएगा थ्री ए प्लस वन। अब आपसे क्या करा है कि ये फंक्शन कंटिन्यूअस है, प्रूफ नहीं करना है, तो आप लिख, इसको रब कर रहे हैं, आप लिखेंगे as f three minus h is equal to f three is equal to f three plus h, ये दिया हुआ है। थ्री माइनस एच क्या है? Three a plus one, three क्या है? थ्री ए प्लस वन, और ये क्या है? थ्री बी प्लस थ्री। तो किसी दो को इक्वेट कर दो। अब जो दो ऑलरेडी इक्वल है उनको क्या इक्वेट करेंगे? तो आप थ्री ए प्लस वन और थ्री बी प्लस थ्री को इक्वेट कर दो। तो यहां लिखेंगे आप three a plus one is equal to three b plus three, तो थ्री ए minus three b is equal to two या three a minus b is equal to, जो भी लिखना हो लिख दीजिएगा, या ये लिख दो three a is equal to two plus three b, जैसा भी लिखना हो। तो this is the relation between a and b. आपसे यही कहा गया था कि आप इससे रिलेशन निकालिए ए और बी के बीच में, ठीक है। अब आते हैं एटीन्थ क्वेश्चन पे। एटीन्थ में एक फंक्शन दिया है और उसमें लैम्डा की वैल्यू आपसे पूछ रहा है और कह रहा है जीरो पर एक कंटिन्यूअस है तो लैम्डा की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। देखिए ध्यान से, एटीन्थ क्वेश्चन, एफ एक्स दिया हुआ है lambda x square minus two x, कब, if x is less or equal to zero, और ये दिया है फोर एक्स प्लस वन, कब, if x is greater than zero, is continuous at x is equal to zero, then what will be the value of lambda. तो लैम्डा की वैल्यू यहां पर क्या होगी, जरा देखिएगा। पहले तो आप लेफ्ट हैंड limit निकालिए जीरो पे, राइट हैंड limit निकालिए जीरो पे, और उस पर्टिकुलर पॉइंट पे वैल्यू निकालिए जीरो पे, और तीनों को इक्वल कर दीजिए अपने आप, क्योंकि उन्होंने कहा है कि फंक्शन ऑलरेडी कंटिन्यूअस है। तो देखिए ध्यान से, लेफ्ट हैंड limit निकाले जा रहे हैं, at x is equal to zero हम चेक कर रहे हैं, तो कैसे लिखेंगे, limit x tends to zero minus f x is equal to f zero minus h, और h is what, h tends to zero. X को रखो जीरो माइनस एच, कहां रखेंगे, ये लेस देन जीरो, यहां रख दो उठा करके, तो आएगा limit h tends to zero lambda, ये आएगा जीरो माइनस एच का whole square minus two zero minus h. जब लेफ्ट हैंड limit निकालेंगे, जब limit रखोगे तो ये भी जीरो, ये भी जीरो, पूरा zero, lambda into zero zero, ठीक है। अब जरा राइट हैंड limit निकालिए, किस पर, जीरो प्लस, तो limit x tends to zero plus f x is equal to f zero plus h, limit h tends to zero, कहां रखेंगे, जहां फंक्शन जीरो से बड़ा है, यहां बड़ा है, तो ये क्या हो जाएगा, limit h tends to zero four zero plus h plus one, value क्या आ गई, वन। अब एफ जीरो निकाल लीजिए, एक्स को रखो जीरो यहां पर तो जीरो आ जाएगा। तो अब आपसे कहा इन्होंने कि ये कंटिन्यूअस है, ये आपको कहने की जरूरत नहीं है, तो आप लिखेंगे कि एज F zero minus h is equal to F zero is equal to F zero plus h. ये क्या है, zero is equal to zero is equal to one. यहाँ क्या लैम्डा है? नहीं है। <coughs> तो आप लिखेंगे there is no value of lambda at which it is continuous. Lambda की कोई ऐसी वैल्यू यहाँ पर नहीं होगी जिस पर ये कंटिन्यूअस हो, पहली चीज। आप कह रहे हैं what about one, one पे इसकी continuity चेक कर लीजिए अपने आप, ठीक है। अच्छा, वन पे कैसे चेक करेंगे? वन का मतलब है ग्रेटर देन जीरो, तो वन पे जो भी वैल्यू रखनी है आपको वो फोर एक्स प्लस वन पे ही रखनी है, ठीक है। अब इसका नाइनटीन्थ क्वेश्चन थोड़ा टेक्निकल है, ध्यान से समझिएगा, थोड़ा सा टेक्निकल है। इसमें एक फंक्शन दिया हुआ है, थोड़ा, अ, एलेवेंथ क्लास में जाइए, वहां पर ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन था, उच्चिष्ट मान फंक्शन का। इसमें लिखा है एक फंक्शन दिया है g x is equal to, ये नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, g x is equal to x minus greatest integer x. तो ये बताइए हर इंटीग्रल पॉइंट्स पे ये कंटिन्यूअस है कि नहीं है, जहां पर ये जो साइन है ये ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है। जरा ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन को समझ लेते हैं। बताया गया है कि अगर मान लिया फाइव का ग्रेटेस्ट इंटीजर है तो फाइव ही रहेगा, अगर 5.1 है तो इसके पहले जो इंटीजर आएगा, जो पूर्णांक संख्या होगी इसके पहले, तो इसके पहले कौन संख्या आएगी, फाइव आएगी। अगर मैं कहूँ 5.9 तो इसके पहले कौन आएगी, फाइव। अगर मैं कहूँ 4.9 तो इसके पहले कौन आएगी, फोर। ठीक, उसके पहले का पूर्णांक लिखते हैं, ठीक है। अब जरा समझिएगा, इन्होंने कहा किसी कोई नंबर है, हर इंटीग्रल वैल्यू पर ये डिसकंटिन्यूअस सिद्ध करिए। देखो ध्यान से, हमने मान लिया let x is equal to a be an integer, ये मैंने एक इंटीजर मान लिया, जरा समझ ले, समझ लीजिएगा। अब मैं ए पर लेफ्ट हैंड limit निकालने जा रहा हूं, सावधान, लिखने का तरीका देखिए, limit x tends to a minus f x is equal to f a minus h, where h is what, tends to zero, value रखो उठा करके, h tends to zero, यहां आएगा a minus h, ये तो बाहर आ जाएगा, माइनस ये ग्रेटेस्ट इंटीजर होगा a minus h। जरा समझने की कोशिश करिएगा। देखो a क्या है, एक इंटीजर है, एक संख्या है, हमने कहा ये फाइव है या माइनस फाइव है, अगर या मैं फाइव मान लेता हूं, हमने उसमें कुछ माइनस किया है, ये कैसी संख्या है, ये जीरो के लगभग बराबर है लेकिन जीरो नहीं है, point zero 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 one है, तो यानी कुछ भी इसमें माइनस कर दोगे तो four point nine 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 कुछ ऐसे आएगा, यानी एक कम हो जाएगा, नहीं हो जाएगा। आप इसमें कुछ भी संख्या माइनस कर दीजिए, कुछ भी, बिल्कुल चिन्नी भर की कर दीजिए, तब भी वैल्यू फाइव से कम हो जाएगी और तो वैल्यू क्या आएगी? फोर। तो यहाँ पर एक्चुअली जब लिमिट रखेंगे तो ये तो ए हो जाएगा, ये ए से थोड़ा सा ए कम पीछे आ जाएंगे। अगर फाइव से थोड़ा कम करेंगे तो वैल्यू क्या मिलेगी? फोर। इसको खोल दो उठा करके, तो a minus a plus one, तो राइट हैंड लिमिट की वैल्यू क्या आ गई? लेफ्ट हैंड लिमिट की वैल्यू वन। समझ में आ गया। अब राइट हैंड लिमिट देखिएगा, right hand plus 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 five में कुछ भी प्लस करोगे तो फाइव पॉइंट समथिंग होगा, फाइव पॉइंट समथिंग मतलब फाइव, तो यहां ये क्या रहेगा? यहां ये ए ही रहेगा, ठीक। तो वैल्यू क्या आ जाएगी? जीरो। तो पहले से लेफ्ट हैंड राइट हैंड सेम नहीं है, और जब आप ए पे निकालोगे तो a minus greatest integer a is equal to a minus a zero आ जाएगा। तो आप लिखेंगे f a minus h is not equal to f a plus h is equal to f a, so function is discontinuous. ये फंक्शन कैसा है? डिसकंटिन्यूअस है, असंतत है। तो ये नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, बहुत बड़ी एक्सरसाइज है और बहुत सारे एक साथ क्वेश्चन कराने में दिक्कत है और आपको तो खैर पढ़ने में दिक्कत होती है। ट्वेंटियथ क्वेश्चन कहा गया है x is equal to pi, फिर फंक्शन की continuity डिस्कस करिए। ट्वेंटियथ क्वेश्चन, बीसवां क्वेश्चन देखिए, एफ एक्स दिया हुआ है x square minus sine x plus five और एक्स की वैल्यू पाई पे आपको <coughs> ये कंटिन्यूअस है कि नहीं ये चेक करना है, यस आर नो। देखिए ध्यान से, तो पहले तो हम लेफ्ट हैंड लिमिट निकालते हैं, लिखने का तरीका आप जानते हैं, लेक्स x tends to pi minus f x बराबर एफ पाई माइनस एच और एच इज वही वही छोटा सा टेंड्स टू जीरो। एक्स को क्या रखेंगे? पाई माइनस एच, तो आएगा limit h tends to zero, आएगा पाई माइनस एच का whole square minus sine pi minus h minus plus five. देखिए अगर मैं लिमिट ऑपरेट करता हूं तो यहां तो पाई स्क्वायर बचेगा, एच को रखेंगे zero, sine pi sine one eighty zero होता है तो फाइव बचेगा, तो ये क्या आएगा? पाई स्क्वायर प्लस फाइव। ये तो लेफ्ट हैंड लिमिट आ गई, ठीक है। राइट हैंड निकालते हैं तो यहाँ पर पाई प्लस, यहाँ पाई प्लस, यहाँ पाई प्लस, यहाँ पाई प्लस, फिर वही वैल्यू आ जाएगी। अब आप निकालेंगे पाई डायरेक्ट लिख देंगे उठा करके, तो आएगा pi square minus sine pi plus five, तो ये वैल्यू भी पाई स्क्वायर प्लस फाइव हो जाएगी। आप लिखेंगे at f as F pi minus h is equal to f pi is equal to f pi plus h, so function is continuous. So function कैसा होगा? कंटिन्यूअस होगा। ये आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन नंबर है, ठीक है। इसके बाद 21 में आपको sine x plus cos x लिखा हुआ है। एक चीज और, अगर दो फंक्शन कंटिन्यूअस हैं, दो फंक्शन कंटिन्यूअस हैं तो उनका समेशन प्लस भी कंटिन्यूअस होगा। एक समझ लीजिए, कंसेप्ट समझ लीजिएगा, सो डायरेक्ट भी आप लिख सकते हैं। If f x and g x दो फंक्शन है, if f x and g x कैसे हैं, ये कंटिन्यूअस हैं, तो f x plus g x भी कंटिन्यूअस होगा, f x minus g x भी कंटिन्यूअस होगा, f x into g x भी कंटिन्यूअस होगा और f x upon g x भी कंटिन्यूअस होगा। लेकिन यहाँ एक कंडीशन होगी कि जी एक्स की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए, यानी ये भी कंटिन्यूअस होगा, ये भी कंटिन्यूअस होगा, ये भी कंटिन्यूअस होगा, ठीक है। इस प्रकार से याद रखिएगा आप। तो ये 21 अपने आप कर लेंगे। 22 में हम थोड़ा समझाने की कोशिश करते हैं। ये कह रहे हैं कोसाइन, कॉसेक, सेक, कॉट, सबकी continuity चेक करिए। देखिए यहाँ पर continuity चेक करने के लिए थोड़ा सा ट्रिग्नोमेट्री की वैल्यू पे जाना पड़ेगा। मैं एक बताए दे रहा हूं, जैसे कॉसेक का करना है, ठीक है, कोसाइन, सॉरी कोसाइन का करना है, तो कॉस तो होता है कंटिन्यूअस, आप जानते हैं कॉस की वैल्यू कहीं ब्रेक नहीं होती है। दूसरा कॉसेक लिखा हुआ है, ये 22 क्वेश्चन नंबर है। जैसे एफ एक्स बराबर कॉसेक एक्स है, आपको कॉसेक से परहेज हो तो वन अपान साइन एक्स कर दीजिए। जरा समझिएगा, continuity की पहली कंडीशन ये है कि फंक्शन इनफाइनाइट नहीं होना चाहिए। लेकिन आप जानते हैं साइन जीरो अगर रख देंगे तो वन अप साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है, साइन पाई जीरो होता है, साइन एन पाई जीरो होता है। यानी यहां पर जो x की वैल्यू लिखा जाएगा, जो डोमेन लिखेंगे x की वैल्यू, वो हर रियल नंबर होगा, लेकिन एन पाई नहीं होगा। जहां क्या है, एन क्या है, integer, where n is integer, यानी जीरो नहीं होगा, pi, two pi, three pi, minus pi कुछ नहीं होगा। तो अब आप continuity चेक कर लीजिए। Let x is equal to a, a मतलब all the real number but not n pi. ये आपके दिमाग में रखेंगे ए, यहां पर आप रखेंगे ए, तो जब आप लेफ्ट हैंड limit निकालेंगे तो लिखेंगे limit x tends to a minus f x, यानी f a minus h limit h tends to zero, limit h tends to zero. आप चाहे तो कॉसेक में भी लिख सकते हैं, आप ये जानने के लिए, आपके लिए हमने समझाने के लिए लिखा, आप कॉसेक लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है, ये आपको समझाने के लिए हमने लिखा है कि ऐसा होगा। और चाहे साइन लिख दिए, चाहे कॉसेक लीजिए चाहे साइन लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। कॉसेक लिख दो तो आएगा कॉसेक ए माइनस एच, यानी ये क्या आ जाएगा कॉसेक ए। ये आपके दिमाग में है कि ए क्या है, ये सभी वैल्यू रियल नंबर है लेकिन एन पाई नहीं है। बस जब आप राइट हैंड limit निकालेंगे तो यहाँ ए प्लस, यहाँ ए प्लस, यहाँ ए प्लस, फिर कॉसेक ए, और जब आप डायरेक्ट एफ ए लिखेंगे तब भी कॉसेक ए आएगा। तो आप क्या लिखेंगे, as f a minus h is equal to f a is equal to f a plus h, so function is continuous. इसी प्रकार जैसे इन्होंने कहा सेक थीटा, आप थोड़ा दिमाग लगा लीजिएगा, सेक थीटा जो होता है, सेक एक्स को आप क्या लिखेंगे, वन अपॉन कॉस एक्स। अब आप जानते हैं कॉस जीरो नहीं होना चाहिए, और कॉस जीरो कब होता है, pi by two, two pi by two, three pi by two, इस पे जीरो होता है। तो आप कहेंगे कि यहाँ पर x की वैल्यू जो है वो हर रियल नंबर होगा, लेकिन two n plus one by two zero नहीं होगा, ये वैल्यू नहीं रखेंगे जहाँ एन इंटीजर है। अगर एन को वन रखोगे, जीरो रखो करोगे पाई, अगर एन को रखोगे जीरो तो पाई बाई टू आएगा, एन को रखोगे वन तो थ्री पाई बाई टू आएगा, फाइव पाई बाई टू आएगा। ये नहीं होना चाहिए, और ए रख करके चेक कर दीजिए, तो ये अपने आप करेंगे। तेईसवां क्वेश्चन भी डिसकंटिन्यूअसली चेक करनी है, तेईसवां देख लीजिएगा। हमने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि फंक्शन इज कंटिन्यूअस, अगर दो फंक्शन कंटिन्यूअस हैं तो उनका सम, डिफरेंस, डिवीजन सब होंगे। ये जो ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन है, जरा उसका दिमाग लगाइएगा। इसमें फंक्शन की वैल्यू लिखी हुई है साइन एक्स अपान एक्स, ये है जब when x is not equal to zero, और इसकी वैल्यू है x plus one when x is equal to zero. तो कह रहे हैं continuity चेक करिए इसकी ऑल द पॉइंट्स पे। तो पहले लिखेंगे, देखिए नॉट इक्वल टू जीरो के मतलब चाहे लेस देन जीरो हो चाहे ग्रेटर देन जीरो हो, दोनों ही केसेस में तो आप लिखेंगे फर्स्ट केस कि for x is greater than zero and x is less than zero, चाहे जीरो से बड़ी वैल्यू हो चाहे जीरो से छोटी वैल्यू हो। साइन एक्स जो है वो sine x is continuous. Sine x कैसा होता है, कंटिन्यूअस होता है, क्योंकि इसकी वैल्यू हमेशा प्लस वन से माइनस वन के बीच में लाई करती है, और एक्स भी कंटिन्यूअस होगा <coughs> क्योंकि जीरो नहीं होना चाहिए और जीरो यहां पर है नहीं। X is continuous, So sine x upon x will be also, will also be continuous, will also be continuous. कब? ग्रेटर देन जीरो पे और लेस देन जीरो पे। अब इक्वल टू जीरो पे चेक कर लीजिए उठा करके, इक्वल टू जीरो पे आप करेंगे तो देखिए at x is equal to zero, ये प्रूफ नहीं करने की जरूरत है। At x is equal to zero जब लिखेंगे, at x is equal to zero, तो जब निकालेंगे लेफ्ट हैंड limit तो क्या लिखेंगे, limit x tends to zero minus f x, f zero minus h upon, sorry क्या लिख रहा हूं, limit h tends to zero, तो limit h tends to zero यहां रखो, sine zero minus h upon zero minus h, यानी limit h tends to zero minus sine h upon minus h, ये कट गया। और आपको मालूम है sine theta upon theta one होता है, तो लेफ्ट हैंड limit क्या हो गई, वन। जब निकाला हमने राइट हैंड limit तो यहाँ लिखा जीरो जीरो प्लस, यहाँ जीरो प्लस, यहाँ जीरो प्लस, यहाँ जीरो प्लस, तो यहाँ साइन एच अपान एच फिर जीरो वन वैल्यू आ गई। और जब डायरेक्ट वैल्यू रखा जीरो यहाँ तो ये वैल्यू वन आ गई। तो आप लिखेंगे as f zero minus h is equal to f zero plus h is equal to f zero, so function is continuous at x equal to zero and it is continuous for all the values of x. ठीक है, इसके बाद ट्वेंटी फोर्थ अपने आप लगाइएगा। कुछ और क्वेश्चंस हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Okay, thank you.